नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बातचीत करने वाले हैं Binance एक्सचेंज से रिलेटेड एक न्यूज़ के बारे में, जो कि अभी कुछ ही देर पहले यहां पर एक न्यूज़ निकल कर आई है। क्या कुछ न्यूज़ है, क्या Negative News है, क्या कुछ इंपैक्ट हो सकता है उस न्यूज़ का मार्केट के ऊपर, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे हम आज के इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी ऐसे दबा लीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड, और साथ ही साथ इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके आप सब लोग के लिए ऐसे वीडियोस बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर बातचीत करने वाले हम Binance एक्सचेंज से रिलेटेड क्या कुछ न्यूज निकल कर आ रही है, क्या हमने एक्चुअली कहा था कल यहां पर कि Binance से रिलेटेड हम क्या कुछ चीजें एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आज क्या न्यूज निकल कर आई है, इन सब चीजों के बारे में बातचीत करेंगे। तो चलते फटाफट हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर, उसी के साथ साथ टेक्निकल एनालिसिस क्यों इंपॉर्टेंट होता है उस चीज के बारे में भी जरूर बातचीत करेंगे इसी न्यूज से रिलेटेड जो कि यहां पर डिस्कशन होने वाला है। तो चलिए फटाफट चलते हैं हमारी कंप्यूटर स्क्रीन पर ताकि आप सब लोगों के साथ यहां पर सारी डिटेल्स जो है वो शेयर कर सके हम। तो चलिए चलते कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो यहां पर देख सकते हैं आप कि मैंने कल शाम को, सॉरी कल सुबह, कल सुबह यहां पर मैंने अप्रॉक्स दस बज के अट्ठाईस मिनट पर मैंने, आप देख सकते हैं ग्यारह दिसंबर 2022 की डेट है ये, और सुबह दस बज के अट्ठाईस मिनट पर मैंने एक ट्वीट किया था जिसपे मैंने bnb के लिए साफ शब्दों में लिखा था कि मैं यहां पर देख रहा हूं कि bnb का जो मंथली चार्ट है वो यहां पर क्लियरली ये, ये मौका देता है कि अगर किसी को पैसे कमाने हो तो यहां पर फोकस करना चाहिए on shorting BNB in BTC pair, right. और साथ ही साथ मैंने ये चीज कहा था कि ये जो है यूएसडीटी पेयर के अंदर भी फॉल डाउन कर सकता है। ऑफ कोर्स अगर बीटीसी पेयर के अंदर अगर बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी तो यूएसडीटी पेयर के अंदर भी गिरावट देखने को मिल सकती है। तो इसी तरीके से यहां पर मैंने यहां पर एक ये चीज शेयर करी थी और यहां पर मैंने लिखा था कि मुझे नहीं पता, I don't know what would be the negative fundamental news for Binance, however I think something is cooking behind, right. मैंने ये चीज लिखी थी कि मुझे नहीं पता कि यहां पर क्या नेगेटिव फंडामेंटल होगा, क्या Negative News होगी Binance से रिलेटेड, लेकिन कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसा होने वाला है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पीछे पक रहा है जो कि यहां पर Negative News लेकर आ सकता है। और ऐसा मैंने क्यों कहा था आप सब लोगों को बता दें, आप सब लोगों को बहुत अच्छे से पता होगा कि मैं यहां पर एलियट वेव्स को लेकर बात कर रहा था, क्योंकि मैंने यहां पर एलियट वेव्स का पैटर्न भी यहाँ पर मैंने दिखाया था, एलियट वेव्स को मैंने यहाँ पर दिखाया था कि चार्ट के ऊपर कि किस तरीके से Binance के चार्ट के ऊपर जो कि मंथली चार्ट है वहां पर हमको कंप्लीट होते हुए दिख रहा है एलियट वेव का साइकिल, जिसमें कि हमने first wave up, second wave down, third wave up, fourth wave down and then fifth wave up. पांच वेव्स हमने क्लियरली यहां पर देखी थी जो कि मंथली चार्ट के ऊपर हमको दिख रही हैं, विच इंडिकेट्स कि अप ट्रेंड जो है वो यहां पर खत्म हो चुका है। जैसे कि आप सब लोगों को मैंने लिखा था कि मंथली चार्ट है, यहां पर आप देख सकते हो मैंने वन मंथ को मैंने यहां पर सेलेक्ट भी करके रखा है, तो that means कि यहां पर जो मंथली चार्ट के ऊपर हमको फाइव वेव्स कंप्लीट होते हुए नजर आई है, अप ट्रेंड खत्म होता हुआ नजर आया है। और ऐसा क्यों लगा कि मुझे फिफ्थ वेव कंप्लीट हो चुकी है? क्योंकि यहां पर ऊपर की तरफ एक पिन बार है, एक बहुत बड़ा सा विक है, जो कि ये चीज दर्शाता है कि मार्केट ऊपर तो गया था लेकिन वापस सेलिंग प्रेशर आने की वजह से लास्ट मंथ में यहां पर नीचे की तरफ भी वापस आ गया था, which means a selling pressure in the end, right. तो अगर सेलिंग प्रेशर बन रहा है, पिन बार बन रही है, which means कि यहां पर सेलिंग प्रेशर आगे भी कंटिन्यू हो सकता है। और यहां पर पांच वेव्स तो नजर आ ही रही हैं, which means कि यहां पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसी न्यूज आ सकती है जो कि मार्केट को बहुत तेजी से नीचे की तरफ धकेलते हुए लेकर चले जाए। bnb को स्पेशली नीचे बहुत तेजी से धकेलते हुए चले जाए। ये bnb बीटीसी पेयर के अंदर बातचीत हुई थी जो कि मैंने यहां पर आप सब लोगों को चार्ट शो किया था। उसी के साथ साथ यूएसडीटी पेयर के बारे में भी लिखा ही था। लेकिन अगर हम आज की बात करें तो आज यहां पर हमको जो न्यूज निकल कर आ रही है, जो कि एक दिन के अंदर अंदर ही हमको यहां पर न्यूज निकल कर आ गई, वो चीज यहां पर नजर आ रहा है कि लिखा आ रहा है यहां पे US prosecutor consider filing criminal charges against Binance and CZ for possible money laundering and sanction violation, Reuters report, right. तो यहां पर ये सारी चीजें हैं। आपको बता दें कि यूएस काफी सारी कंट्रीज के ऊपर सैंक्शन भी लगाता है कि आप यूएस डॉलर में जो है वो ट्रेड नहीं कर सकते। जैसे भाई रिसेंटली आप सब लोगों को याद होगा कि रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगाए गए थे, जहां पर यह चीज कहा गया था कि आप यूएस डॉलर के थ्रू जो है वो रशिया में कोई भी ट्रेड नहीं कर सकते हैं। और भी बहुत सारे अलग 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 कंट्रीज के ऊपर सैंक्शंस लगाता रहता है यूएस, क्योंकि यूएस बहुत पावरफुल कंट्री है, अपने आप को बहुत पावरफुल मानते हैं वो, इस वजह से वो सैंक्शंस इंपोज करते रहते हैं अलग अलग कंट्रीज के ऊपर। तो इस चीज को लेकर भी यहां पर यह चीज लिखा है कि कोई ना कोई ऐसा सैंक्शन है जो कि यहां पर वॉयलेट किया है Binance एंड सीजी ने और Money Laundering की है, जिसकी वजह से यहां पर क्रिमिनल चार्जेस Binance के ऊपर और यहां पर सीजी के ऊपर फाइल हो सकते हैं। सीजी आप सब लोगों को पता ही है जो कि यहां पर सीईओ हैं Binance कंपनी के, राइट, Binance एक्सचेंज के बेसिकली। तो यहां पर हमको ये चीजें नजर आ रही हैं, ये Negative News निकलकर नजर आ रही है। हालांकि इसी के रिस्पॉन्स में एक ट्वीट निकल कर आया जो कि Binance ने यहां पर किया है कि यहां पर लिखा हुआ है Reuters has It wrong again, right, मतलब कि रॉयटर्स के पास कुछ रॉन्ग information है और यहां पर ये लिखा हुआ है कि they are attacking on this thing, right. तो ये सारी चीजें लिखकर आ रही हैं, लेकिन यहां पर ये जो एक रिस्पॉन्स भी यहां पर शेयर किया है, यहां पर आप देख सकते हैं ये एक पूरा आर्टिकल है जिसमें एक रिस्पॉन्स बेसिकली जो है वो शेयर किया है, यहां पर लिखा हुआ है सारी चीजें। अगर आप पढ़ना चाहें तो Binance का Twitter हैंडल खोलकर ऑफकोर्स यहां पर ये सारी डिटेल्स पढ़ सकते हैं। लेकिन आप सब लोगों को एक चीज बता दें, अगर ऐसा कुछ होने जा रहा है या ऐसा कुछ हो चुका है, क्योंकि यहां पर कंसिडर किया है फाइलिंग क्रिमिनल चार्जेस, राइट, तो उस कंडीशन में हो ये सकता है कि जब तक ये चार्जेस रहें, जब तक कोर्ट में केसेस चले या ऐसा कुछ हो, क्योंकि Money Laundering का अगर केस है तो ऑफ कोर्स कोर्ट में केसेस जा सकते हैं, हो सकता है कि सेक के थ्रू ये सारी चीजें जाएं, होपफुली ये सेक के थ्रू ही जाएगा, जो कि एक बॉडी है, जैसे यहां पर इंडिया में बॉडी है सेबी, जो कि पूरा का पूरा यहां पर security exchange board of India है, वैसे ही वहां पर है सिक्योरिटी एक्सचेंज, जो कि बेसिकली वहां पर देखता है कि एक तरीके से सेक एक बॉडी है, एसईसी सेक बॉडी है, जो कि वहां पर सारे सारे तरीके की चीजें जो हैं वो यहां पर ट्रेडिंग से रिलेटेड क्या कुछ चल रहा है फाइनेंशियल मार्केट्स में, उन सब चीजों को यहां पर ट्रैक करता है यूएस के अंदर। तो इसी तरीके से हम यहां पर कह सकते हैं कि ये जो यहां पर जो चीजें हैं पॉसिबली वो सेक के थ्रू होकर जाएंगी। और आप सब लोगों को जैसे कि पता होगा कि रिपल के ऊपर भी काफी सारे केसेस थे, वो भी सेक के थ्रू होकर गए थे, वो भी सेक के थ्रू ही बेसिकली चल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं ऐसी प्रॉब्लमैटिक सिचुएशन हो सकता है कि Binance को भी फेस करनी पड़ जाए, यहां पर Binance को भी यहां पर कुछ चीजें यहां पर देखने को मिल जाए, क्योंकि हमको यहां पर टेक्निकली तो पूरा इंडिकेशन मिल रहा था कि मार्केट नीचे जा सकता है, और मार्केट को नीचे जाने के लिए चाहिए होता है फ्यूल, और फ्यूल कैसा चाहिए होता है, नीचे लेके जाने के लिए Negative News चाहिए होगी, फड चाहिए होगा। तो यही फड हम सब लोगों के सामने यहां पर निकल कर आ चुका है। हो सकता है कि कुछ और भी फंड्स बने, हो सकता है कि कुछ और भी Negative News वगैरह निकलकर सामने आए, लेकिन फिलहाल के लिए भी हम यहां पर देख रहे हैं कि ये कुछ Negative News निकलकर आ रही है जो कि यहां पर हमको दिखाई दे रही है Binance से रिलेटेड, सीजी से रिलेटेड, जो कि ओवरऑल bnb coin को, जो कि Binance का नेटिव टोकन है, उसको नीचे लेकर जा सकती है। बहुत ज्यादा यहां पर जैसे ये देख सकते हैं हम कि ऊपर की तरफ आ चुका था यहां पर Binance का कॉइन, bnb coin, और अब यहां पर हो सकता है कि मंथली चार्ट पर भी एक बड़ी गिरावट हमको देखने को मिले। Over the period of time हो सकता है कि कुछ अगले महीनों के अंदर हमको मार्केट में गिरावट नजर आती रहे, ये सारी चीजें होती रहें। स्पेशली अगर हम बातचीत करें, मैं एक बार चार्ट खोल लेता हूं, पहले Bitcoin का चार्ट खोल लेंगे, लेकिन Bitcoin के चार्ट के ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे हम अभी। हम जो डिस्कशन करने वाले हैं वो करेंगे Binance कॉइन के चार्ट के ऊपर, जहां पे bnb coin के ऊपर बातचीत करेंगे मेनली कि क्या कुछ चीजें चल रही हैं। और यहाँ पर bnb का बीटीसी पेयर और यहाँ पर साथ के साथ हम यहाँ पर जो है बीसीसी पेयर के साथ साथ हम bnb जो BTC pair and USDT pair जो है उन दोनों ही पेयर्स को हम यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये जो यूएसडीटी पेयर है इसके बारे में डिस्कशन करते हैं ताकि आप सब लोगों को दिख जाए चीज़ें, क्या कुछ चीज़ें चल रही हैं। और वन डे चार्ट पर आ जाते हैं। वन डे चार्ट पर अगर हम देखेंगे कुछ टाइम पहले तो यहाँ पर कितना बड़ा ये स्पाइक आया था यूएसडीटी पेयर के अंदर, और ये उसी दिन का स्पाइक है जिस दिन हमने यहाँ पर बीटीसी पेयर के अंदर भी बहुत बड़ा सा स्पाइक देखा था। देखिए डेली चार्ट के ऊपर भी बहुत बड़ा स्पाइक है और मंथली चार्ट के ऊपर भी बहुत बड़ा स्पाइक है। यहाँ पर हम देख सकते हैं क्लियरली ये यूएसडीटी पेयर के अंदर है तो यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है। और मंथली चार्ट के ऊपर हमने यहाँ पर जैसे कि अभी देखा था ट्वीट के अंदर कि किस तरीके से वहाँ पे बीटीसी पेयर में चार्ट पे स्पाइक था, वो भी सारी चीजें हैं। और यहाँ पर हमको एक चीज बहुत ही क्लियरली नजर आ रही है जो कि अगर हम यहाँ पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखेंगे तो किस तरीके से मार्केट जो है वो तो फॉलिंग है यहाँ पर क्लियरली, राइट। आप देख सकते हो यहाँ पर पहला लोअर हाई बनाया, फिर उसके बाद एक और लोअर हाई बनाया, then again again lower high sprint हो रहे हैं यहाँ पर। और सपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो सपोर्ट जो फर्स्ट सपोर्ट है यहाँ पर, जो बेसिकली अभी तो जो है वो टूट चुका है, वो यहाँ पर समवेयर अराउंड 275 के अराउंड था, जो कि यहाँ पर टूट के अभी आज नीचे की तरफ आ गया है। 270 के आसपास तक यहाँ पर प्राइजेस गिर गए थे, 271 के आसपास तक प्राइजेस जो वो नीचे गिर गए थे यहाँ पर। और अभी यहाँ पर प्रेजेंटली जो ट्रेडिंग चल रही है वो 276.7 के आसपास चल रही है यहाँ पर bnb coin की ट्रेडिंग। तो और अभी यहाँ पर नीचे की तरफ थोड़े और सपोर्ट भी हैं जो कि समवेयर अराउंड 250 से लेकर 260 के बीच में यहाँ पर सपोर्ट बनते हैं। और अगर ये यहाँ पर 260 250 का जो यहाँ पर सपोर्ट है अगर ये लूज हो जाता है तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि किस तरीके से बार बार इसी जगह पर 250 260 के आसपास ये जो टेस्टिंग हो रही है, इसको यहाँ पर हो सकता है कि अगर ये bnb ब्रेक कर दे एंड then further हम यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं यहाँ पर bnb coin को आते हुए। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यहाँ पर। और कुछ दिन पहले मैंने चार्ट भी पोस्ट किया था हमारे Twitter हैंडल के ऊपर ही, अगर आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं कि वहां पर मैंने क्लियरली Binance कॉइन के लिए चीज लिखा था। जो जो लोग फॉलो कर रहे हैं वो चीज ऑफकोर्स जानते होंगे, और उसमें मैंने क्लियरली लिखा था कि हंड्रेड डॉलर से नीचे I am expecting BNB coin. और ये ज्यादा दिन पुरानी बात नहीं, सिर्फ दो चार दिन पहले की बात है जहां पर हमने ये सारी बातें करी थी। तो ये सारी चीजें हो चुकी हैं यहाँ पर यूएसडीटी पेयर के अंदर। अब बात करते हैं थोड़ा सा बीटीसी पेयर के अंदर जो कि हमको यहाँ पर नजर आ रहा है। देखिए यहाँ पर ये तो है मंथली चार्ट जिसके बारे में मैं बात कर रहा था कि देखिए ऊपर की तरफ ये स्पाइक नजर आ रही है यहाँ पर, राइट, मंथली चार्ट के ऊपर। अगर चले यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर तो डेली चार्ट के ऊपर आपको क्या नजर आएगा, देखिए आज तो बहुत बड़ी रेड कैंडल है ही जो कि we were expecting, and यहां पर जो सपोर्ट बनता है वो कुछ इस जगह पर बनता है, राइट। तो ये जो जगह सपोर्ट है ये भी बहुत ज्यादा नजदीक है, देख सकते हैं यहाँ पर ये सपोर्ट है, यहाँ पर ये सपोर्ट है, राइट। अभी यहाँ पर अगर ये गिर जाता है, इस सपोर्ट को अगर तोड़ देता है, ये जो पूरा सपोर्ट जोन बना हुआ है अगर इसको तोड़ देता है तो फिर हमको एक अच्छी खासी गिरावट जो है वो देखने को मिलेगी। एक सपोर्ट इस एरिया में भी देखने को मिलेगा। सपोर्ट कहाँ कहाँ पर है, एक है 0.0157, एक है 0.0154 और उसके बाद है zero point zero one four nine, मतलब कि यहां से अगर मैं बात करूं तो आराम से 10-15% तक की गिरावट हमको यहां पर देखने को मिल सकती है। हो सकता है कि फर्दर और नीचे भी गिरावट आ जाए और इस तरीके से हमको हो सकता है कि अभी जो यहाँ पर 270, ये जो आपको ये जो सपोर्ट जो बेसिकली नजर आ रहे हैं, ये हो सकता है कि यहाँ पर अगर 10% अगर यहाँ पर गिरे तो यूएसडीटी पेयर के अंदर भी 10% हो सकता है कि गिर जाए, जो कि राउंड अबाउट 250 के सपोर्ट के आसपास दोबारा से bnb को लेकर आ सकता है, जो कि अभी हमने यहाँ पर बातचीत करी थी कि bnb का जो यहाँ पर यूएसडीटी पेयर के अंदर सपोर्ट है 250 260 के आसपास यहाँ पर हमको नजर आ रहा है, जो कि मैंने यहाँ पर अभी बताया था आप सब लोगों को। तो उसी तरीके से यहाँ पर हो सकता है कि लेकर आ जाए यहाँ पर bnb coin को। तो इस चीज के लिए आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। 250 के आसपास के अभी यहाँ पर जो है शॉर्ट टर्म के अंदर मेरे को दिखाई देते हैं टारगेट्स, बहुत इजी टारगेट्स। और उसके नीचे यहाँ पर अगर मैं बात करूं 250 260, उसके नीचे अगर मैं बात करूं 240 एंड then further और भी यहाँ पर नीचे की तरफ जा सकता है कॉइन। और मेरे हिसाब से अगर यहाँ पर मंथली चार्ट के ऊपर बीटीसी पेयर के अंदर अगर बड़ी गिरावट अगर आएगी तो आप मान के चलिए कि यहाँ पर ये भी जो प्राइजेस हैं यहाँ पर गिरकर नीचे की तरफ आ सकते हैं इन इन लाइक मिड टर्म और लॉन्ग टर्म, राइट। मेरे हिसाब से 100 के नीचे तो यहाँ पर bnb हमको आने वाले वक्त के अंदर जरूर नजर आ सकता है। ये स्पेशली मैं वीडियो सिर्फ और सिर्फ bnb को लेकर बना रहा हूं और बहुत लंबे समय से आप सब लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे भी जो कि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर हैं, वो सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर बहुत लंबे समय से I am bearish on BNB coin की यहाँ पर bnb coin जो है हमको राउंड अबाउट हो सकता है कि 100 या 50 डॉलर्स तक भी नीचे आता हुआ नजर आए। ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं, देखिए यहाँ पर crypto करेंसी मार्केट में यहाँ पे हिस्ट्री रही है कि ना जब भी कोई कॉइन जब गिरता है तो यहाँ पर जब जितने भी Altcoins, अगर मैं Ethereum की भी बात करूँ तो Ethereum भी पिछले बेयर मार्केट के अंदर हमको 95% के आसपास तक की भी गिरावट देखने को मिली थी। अगर मैं इसी हिसाब से सोचूं तो 600 समथिंग का यहाँ पर हाई था और यहाँ पर अगर मैं 90% भी अगर मैं करेक्शन मान के चलूं तो आराम से अप्रॉक्सीमेटली कुछ नहीं कुछ नहीं तो 60-65 के आसपास के प्राइजेस आ जाएंगे, जहां पर कि यहां पर प्राइजेस नीचे की तरफ आ सकते हैं। और अगर 90% से थोड़ा सा ऊपर अगर एक्सीड अगर हो गया, 95% तक अगर चला गया तो हो सकता है कि 50-40 डॉलर तक के भी प्राइजेस हमको आने वाले वक्त के अंदर देखने को मिल जाए। देखिए खुद ही आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर bnb बीटीसी पेयर के अंदर जो है वो यहाँ पर कितना ही ऊपर चला गया था और इसके हिसाब से अगर ये अभी गिरता है और यहाँ पर आकर भी अगर ये सपोर्ट लेने की कोशिश करता है तो यहाँ तक आते आते तो ये जो है ये हाफ से भी ज्यादा गिर जाएगा। तो उस कंडीशन में यहाँ पर काफी बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। अगर हाफ अगर यहाँ पे गिर गया और साथ के साथ अगर बीटीसी भी अगर गिर जाता है तो मेरे हिसाब से कुछ नहीं कुछ नहीं यहाँ पर 60, 160 के आस, मतलब 60 के आसपास के प्राइसेस, 60 डॉलर तक के भी प्राइसेस हमको शायद, शायद मैं बहुत बड़ा टारगेट दे रहा हूं, जो कि यहां से अगर मैं बात करूं तो 200 डॉलर से भी ज्यादा गिरावट हम यहां पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लेकिन आने वाले समय के अंदर, कुछ महीनों के अंदर, मैं ये नहीं कह रहा कि कल ही हो जाएगा ये ऐसा, लेकिन मैं ये जरूर कह रहा हूं कि आने वाले वक्त के अंदर हो सकता है कि हमको यहाँ पर बड़ी गिरावट हमको जो है वो देखने को मिल जाए। हो सकता है कि हमको अगले तीन चार महीने यहाँ पर जो है वो अच्छी खासी गिरावट हमको Binance कॉइन के अंदर जो bnb coin है उसके अंदर देखने को मिल जाए, क्योंकि नेगेटिव फंडामेंटल्स का जो सिलसिला है वो यहाँ पर स्टार्ट हो ही चुका है। आने वाले वक्त के अंदर और भी कुछ कुछ चीज़ें जो है वो नेगेटिव देखने को मिल सकती है मेरे हिसाब से Binance को लेकर, और काफ़ी सारे एक्सचेंजेस और काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो Binance के अगेंस्ट में ही ज़्यादा दिख रही हैं अब तो। तो फिलहाल के लिए दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और यहाँ पर आप सब लोगों को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, जो कि हमने यहाँ पर एक्सपेक्ट किया था वैसा कुछ होता हुआ हमको यहाँ पर नजर आ रहा है। एक दिन पहले ही जस्ट हमने यहाँ पर Twitter पर लिखा था और नेक्स्ट डे आज ही हमको यहाँ पर ये सारी चीज़ें जो है Negative News जो है यहाँ पर देखने को मिल चुकी हैं यहाँ पर Binance से रिलेटेड। तो फिलहाल के लिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन बिल्कुल दबा दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।